नमस्कार, मैं एनके सिंह। दोस्तों, आज modi जी को देवत्व प्राप्त हो गया है। रामलला को तो 22 तारीख को 22 जनवरी 2024 को प्राप्त होगा, लेकिन आज 30 दिसंबर को 2023 modi जी को देवत्व प्राप्त हो गया। वो अयोध्या गए, 5 घंटे 17 मिनट, बल्कि यूं कहिए कि एग्जैक्ट जोड़ा जाए लैंड करने से लेके और वहां तक तो 5 घंटे 17 मिनट, अदरवाइज अगर देखेंगे तो 4 घंटे वर्चुअली modi जी ने अयोध्या में बिल्कुल धूल उड़ा दी, जिसे कहते हैं ग्रामीण जुमले में, तो धूल उड़ा दी उन्होंने। उन 4 घंटों में जिस तरह modi जी ने पब्लिक से इंटरेक्ट किया, जो शो रहा, उसको देखें तो आज साफ दिखाई दे रहा था कि modi जी को देवत्व पहले ही प्राप्त हो गया है। रामलला को 22 को मिलेगा और रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। और आपको ताजुब होगा, 22 तारीख को जब modi जी रामलला का विग्रह करेंगे, 3 मूर्तियों में से एक को चुना गया है और उसका जब प्राण प्रतिष्ठा होगी तो उस मूर्ति की आंखें बंद होगी और मूर्ति की आंखें जब खुलेंगी, modi जी उस पे से कपड़ा हटाएंगे, पट्टी हटाएंगे, तो पहला जो दर्शन राम का होगा वो modi जी का होगा। जब लाल राम लला की आंखें खुलेंगी तो जो पहला दर्शन होगा, क्योंकि जब कपड़ा हटेगा वो modi जी हटाएंगे पट्टी, और राम लला को modi जी के दर्शन होंगे। हमारे एंकर ने एक प्रतिष्ठित चैनल के कहा कि रामलला जब आंख खोलेंगे तो modi जी के दर्शन होंगे। समझ में नहीं आ रहा था कि रामलला के लिए ये उसकी फख्र की बात है कि modi जी के लिए फख्र की बात है, लेकिन एंकर ने यही कहा कि जब आंख खुलेगी रामलला की तो उन्हें modi जी के सबसे पहले दर्शन होंगे। आज पूरा देश modi जी को देख रहा था और modi जी को किस तरह से modi जी ने 15 किलोमीटर लंबे रोड पे जो एयरपोर्ट से चल के और रेलवे स्टेशन तक पहुंचा था, उस पे उन्होंने रोड शो किया। और रोड शो में किस तरह दोनों हाथ कभी-कभी उठाते थे, कभी एक हाथ उठाते थे। अब मुश्किल ये होती थी कि सड़क के दोनों तरफ अगर आदमी थे तो modi जी दोनों हाथ उठाते थे, लेकिन चूंकि चेहरा एक ही था तो एक ही तरफ वो गर्दन मोड़ सकते थे। दो चेहरे होते तो शायद दोनों तरफ मोड़ देते दोनों हाथ के साथ, लेकिन हाथ दोनों तरफ उठाते थे ताकि दोनों तरफ की जनता खुश हो। बहरहाल जब एंकर ने एक बाबा से पूछा, साधु से, कि आपको कैसा लग रहा है अयोध्या, तो उसने कहा कि अरे अयोध्या की जो पुरातनता थी वो तो बर्बाद हो गई, लंबी लंबी चौड़ी सड़कें और यहाँ पे कारें आ रही, जो प्राचीनता होती है जिसमें हम शांति से बैठ के एकाग्रता से ध्यान करते थे, वो तो एकाग्रता खत्म हो गई। ये नागवार गुजरा एंकर को। फौरन उसने माइक कैमरा हटा के, माइक हटा के दूसरे की तरफ कर दिया। और तब जो अगला सेंटेंस आया वो ये था कि modi जी तो स्वयं जो हमें राम लला से मिलाए वो तो खुद भगवान है। फिर सवाल हुआ कि अच्छा आपको मकान मिला है, क्योंकि 1 लाख कुछ लाभुक भी लाए गए हैं। दरअसल हर बीडीओ को कहा गया है कि आप अपने अपने ब्लॉक से, अपने अपने पंचायत से, पंचायत केंद्रों से इतने इतने लोग लाएंगे। तो लोग लाए गए थे, सड़कों के किनारे खड़े किए गए थे और 22 तारीख को भी खड़े किए जाएंगे, 16 को भी शायद modi जी आने वाले हैं, उसमें भी खड़े किए जाएंगे। modi जी ने आज यहाँ जब आए तो उन्होंने 11 बजे जब उन्होंने लैंड किया, तो 11 बजे लैंड करने के बाद जो पहला काम था वो वहां से चले, और वहां से चले तो रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करना था। तो एयरपोर्ट से दोनों तरफ लोगों को होना चाहिए था, लेकिन चूंकि एयरपोर्ट से चले तो एंकर को हमारे जो राम भक्त खुद ही हो जाते हैं, उनको लगा कि कैमरे में कुछ व्यू अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो उसने एक्सप्लेन किया दरअसल ये इलाका थोड़ा सा जनशून्य है ना, इसलिए यहाँ पे लोग नहीं, अभी हम लोग आगे चलेंगे तो बहुत भीड़ होगी, अपार भीड़ होगी। वैसे हुआ भी यही, दोनों तरफ फिर भीड़ आ गई। और भीड़ आई थी क्या थी, मुझे लगता है भीड़ आना भारत में कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। बहरहाल modi जी के पलक पावड़े जो बिछाना होता है, कुछ उसी तरह लोगों ने वो गुलाब की पंखड़ियां बिछाई सड़कों पे, क्योंकि वो modi जी के पे नहीं फेंक पा रहे थे, तो गुलाब की पंखुड़ियां बिछाई सड़कों पे और उस पे modi जी का कारकेड आगे बढ़ता गया। बहरहाल modi जी ने जब भाषण दिया तो आप जानते हैं जैसा होता है, हर कुछ देर बाद जब तीसरा चौथा मिनट आता है भाषण का, तो modi जी को कहना होता है एक जमाने में पहले क्या होता था, ताकि वो कांग्रेस की सरकारों को लपेटे, पहले की सरकारों को लपेटे। और ये हर जगह होता है, चाहे वो भगवान का मंदिर हो, वहां पे भी भाषण देंगे तो यही होगा, पार्लियामेंट पे होंगे तो भी यही होगा। तो modi जी ने बताया, modi जी ने कहा कि इससे पहले कोई अयोध्या को जानता नहीं था, इसके पहले कोई ये भी नहीं जानता था कि अयोध्या जाना है। और एंकर ने भी बार बार कहा कि देश के अकेले प्रधानमंत्री हैं जो अयोध्या में इतनी बार आए हैं।
बिल्कुल सही है, प्रधानमंत्री modi बहुत बार गए हैं। अब modi जी ने जो यहाँ कहा, एक समय था जब यही रामलला टेंट में विराजमान होते थे, आज उनको घर मिल रहा है। और उनके साथ उन्होंने एक संख्या दिया कि इतने करोड़ लोगों को भी घर मिल रहा है, 4 करोड़ उनका कहना था कि उनको घर मिल रहा है। गोया रामलला का घर और बाकी जनता का घर। तो उन्होंने ये बताया कि रामलला को भी घर जैसे modi जी ने ही दिया है पीएम आवास में, और पीएम आवास में ही बाकी लोगों को कुछ इस तरह का उनका कहना था। कुल मिला के ये एक आज का जो शो था वो ये क्रिएट कर रहा था कि रामलला अगर उनको घर मिला है तो वो modi जी की वजह से मिला है। ये एक इंप्रेशन दिया गया। और modi जी को हर व्यक्ति जिनसे पूछा जाता था वो कहता वो तो हमारे भगवान है। और हुआ भी यही कि जब वो एक निषाद परिवार के घर गए तो modi जी ने भाषण में बताया कि ये 10 करोड़वां लाभुक है। उसकी पत्नी उसके घर गए तो पूछा कि तुम्हें ये सुविधा मकान की मिली हुई है, तुम्हें उज्ज्वला योजना से मिल रहा है, ये उन्होंने पूछा। जब उनकी पत्नी से पूछा गया, और निषाद जानबूझ के चुना गया था क्योंकि निषाद वोट चाहिए, निषाद वोट चाहिए तो उसके लिए तो करना पड़ेगा, तो निषाद के घर को चुना गया था। modi जी वहां गए, वहां चाय पी और ये भी बताया कि चीनी थोड़ा ज्यादा डाल दी है। और ये भी कहा गया कि साहब ये 1 घंटे पहले ही हमको बताया गया कि कोई बड़ा नेता आने वाला है, वगैरह वगैरह। ये सब होता रहा, आप जानते हैं इसके पीछे कैसे होता है। अब modi जी के भाषण में उन्होंने कहा, मुझसे पूछते हैं modi की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है? अरे भैया कोई नहीं पूछता, आपकी गारंटी सबको मालूम है। modi जी की गारंटी में ये अभी आपका एक चैनल के मालिक ने एक पूछा था, एक सवाल किया था, जो आप जानते किस तरह के सवाल होते हैं। modi जी आपको इतना काम करने की क्षमता कहाँ से आती है? modi जी आप आम काट के खाते हैं, चूस के खाते हैं। उसी तरह का एक सवाल हाल ही में हुआ था, जिनसे पूछा गया modi जी आपको अपने गारंटी से देने में इतनी ताकत कहां से आती है उसको पूरा करने में, यह सवाल था। आज modi जी ने उसका जवाब दिया, modi उसे पूरा करने के लिए जिंदगी खपा देता है। modi जी से पूछा जाए वो किसानों को जो कहा था दो दूनी आय होने का, 17 में कहा था, 22 चला गया, जिंदगी कहां खप गई आपकी?
15 लाख कहा था काकेड़ की सभा में, कहां चला गया वो? तो वो तो जुमला था। तो अब ये फर्क ये करना पड़ेगा कि modi जी का जुमला कौन सा है, गारंटी कौन सी है जिसमें modi जी जिंदगी खपाते हैं। बहरहाल modi जी ने कहा कि लोग मुझसे पूछते हैं कि आपको इतनी ताकत कहां से आती है गारंटी को पूरा करने के लिए, तो मैं यही कहता हूं कि modi अपनी जिंदगी खपा देता है। आपने अभी तक हाल में जितने भी वादे हुए, 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी 23-24 में होनी थी, हो गई क्या? 3.7 ट्रिलियन डॉलर नहीं, वो भी करंट प्राइस पे। 2017 में, 2027 में होने की अब बात चल रही है। गारंटी तो वो भी थी। और फिर छोड़ दीजिए, उज्ज्वला में आपने जो दिया उसका मतलब क्या था? क्योंकि उस रेट की वजह से कोई भी उज्ज्वला, वो गरीब आदमी एक बार खरीदा उसके बाद दोबारा खरीद नहीं रहा था। गारंटी उन बेरोजगारों को modi जी एक बार दे दीजिए कि उनको रोजगार मिले, पकौड़ी ना तलना पड़े, क्योंकि आपने तो उनसे पकौड़ी अपने राज में तलवा दिया था। तो अब ये modi जी ने आज अपने भाषण में कहा कि मैं जिंदगी खपा देता हूं उसको करने के लिए। अब आज की जो अयोध्या थी, 22 को modi जी ने लोगों से कहा है कि आप अयोध्या ना आइएगा, अपने घर ही पे रहिएगा, क्योंकि अब तो हमेशा के लिए ये मिल गया है, आप जब चाहे दर्शन करें, लेकिन अयोध्या में भीड़ ना लगाइए। ये जनता से उन्होंने एक दरख्वास्त की है। और दूसरा ये कहा है कि अपने अपने घरों में विधि पूर्वक पूजा करें। अयोध्या को आज जो modi जी ने बताया वो हिंदी के 3 जुमले थे, बड़े अच्छे थे, तो इसलिए मैंने नोट कर लिया। हालांकि मैं संस्कृत का छात्र रहा हूं, लेकिन जुमले अच्छे लगे। आज अयोध्या नव्य भव्य दिव्य अयोध्या है। तो आप लोग भी याद रखिएगा कि ये जो अयोध्या है ये नव्य भव्य दिव्य अयोध्या है। तो एक जमाने में राम modi जी ने कहा कि रामलला टेंट में भी राजे होते थे, आज उनको घर मिल रहा है। और इसके बाद modi जी आगे बढ़े, अयोध्या एयरपोर्ट जिसका नाम अब उन्होंने वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया है, वाल्मीकि के नाम पे, वो रहा आज का खास बात। और जो स्टेशन का उद्घाटन किया है, वाकई स्टेशन काफी चमचमा रहा था, वो जो उद्घाटन किया है उसका नाम दिया गया है अयोध्या धाम। अब वो अयोध्या धाम जंक्शन के नाम से जाना जाएगा, आपने अखबारों में पढ़ा होगा। ये दो चीजें तो हुई। एक बात जरूर है कि इन सब से टूरिस्ट फुटफॉल वहां पे जबरदस्त आने जा रहा है। गवर्नमेंट ऑफ यूपी की रिपोर्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को गई थी, जिसमें यह कहा गया था कि एक साल में 100 गुना, और ये अभी तक मंदिर नहीं बना था, इसके बावजूद 2.5 करोड़, 2 करोड़ 47 लाख लोग अयोध्या में 2022 में आए।
22-23 में। आप समझ सकते हैं कि कितना जबरदस्त फुटफॉल रहा है, जबकि इसके पहले 2.5 लाख लोग आया करते थे, 100 गुना बढ़ा है। और उम्मीद है कि 3 करोड़ लोग सालाना, बल्कि जब मंदिर बन जाएगा तो 3 से 4 करोड़ लोग, जबकि बनारस में 7 करोड़ लोग आते हैं, तो कोई ताजुब नहीं है कि अयोध्या भी बनारस को क्रॉस करे और 7 करोड़ फुटफॉल हो। 7 करोड़ फुटफॉल का मतलब आप समझ रहे हैं, रोज करीब 6 लाख लोग आएंगे अयोध्या में। तो ये अपने आप में एक परिवर्तन होगा जो कि टूरिज्म को डेवलप करेगा, इसमें कोई दो बात नहीं है। एक चीज वहां के मैनेजरों ने और की, इकबाल अंसारी जिसने बाद में अपना केस उठा लिया, जो अयोध्या मंदिर का मूल केस था टाइटल सूट का, वो इकबाल अंसारी का था। इकबाल अंसारी ने अपना केस उठा लिया था, बाद में जाने क्या कारण रहा होगा। इकबाल अंसारी modi जी के काफिले पे जरूर फूल बरसा रहा था, इसको टेलीविजन चैनल्स ने खूब दिखाए और कहा भी कि लोग बुराई करते हैं modi जी की, लेकिन आज देखिए देश कहां जा रहा है, ये एंकरों ने जार जार बार बार कहा। इसके बाद कुछ बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो कि मुझे पढ़नी पड़ रही हैं। गाना गीत में हुआ, अवध में आए श्री राम लला, आज का पावन दिन नए युग की शुरुआत है, ये बताया गया। और आज कहा गया कि अवध में आए श्री राम लला। अवध में राम लला बहुत पहले से है और आज से नहीं है। जब मानव जन्म हुआ था हमारे आदि देव के रूप में रहे हैं, तो ये कहना बिल्कुल गलत है कि अब अयोध्या में रामलला अब आए हैं। हाँ, उनका आप जीर्णोद्धार और उनके में प्राण प्रतिष्ठा 500 550 साल, और modi जी ने कहा भी अपने भाषण में। अब इसके बाद मेरी झोपड़ी का आज मैं आज आएंगे, मेरी झोपड़ी में आएंगे आज रामलला, आज आएंगे राम लला, ये भी गाना हुआ। कुल मिला के ये था कि ये एक क्वासी रिलीजियो पॉलिटिकल इवेंट modi जी ने बना दिया। एक रिलीजियो पॉलिटिकल इवेंट था जिसमें उन्होंने पूरी तरह से modi जी को ऐसे वो लिए गए, जो जनता से रिएक्शंस लिए गए, वो ये लगा कि राम लला को लाने में सिर्फ modi जी का कंट्रीब्यूशन है, और अगर है तो modi जी भी देवत्व को प्राप्त हो चुके हैं, modi जी को भी देवत्व आज मिल गया है। तो हम ये कहेंगे कि जिस दिन राम लला की आंख खुलेगी उस दिन पहला व्यक्ति जो देखेंगे वो modi जी होंगे, क्योंकि उनकी आंख की पट्टी राम लला की modi जी खोलेंगे। इस बात को खूब कैश कराया आज हमारे एंकरों ने, कहा कि जब आंखें खुलेंगी रामलला की, भगवान राम के बाल स्वरूप की, तो वो बाल स्वरूप में पहला जो चेहरा देखेंगे वो modi जी का होगा।
modi जी को देवत्व तो ऐसे ही मिल गया, पता नहीं देवत्व modi जी देवत्व को हासिल हुए या रामलला नए सिरे से modi जी के सानिध्य में देवत्व को प्राप्त कर रहे हैं। लेकिन ये इवेंट अच्छा होगा 22 का देखने लायक, क्योंकि जब रामलला की आंखों से पट्टी खुलेगी तो एक दूसरा देव उनके सामने खड़ा होगा जो भारत के मॉडर्न एज का पॉलिटिकल देव है। हम आपको उस दिन भी चीजें बताते रहेंगे, बीच बीच में भी हम कभी कभी आपसे मुखातिब होंगे। फिलहाल इतना ही, हमें आज्ञा दीजिए।